एक राजनेतिक दल के खिलाफ नहीं लड़ी थी ये चुनाओ हम पीजेपी एक राजनेतिक दल हिंदुस्तान के इंस्टिटूशन्स हिंदुस्तान का जो पूरा गवर्णन्स का स्ट्रक्चर है इंटेलिजन्स एजन्सीज, CBI, ED, ये सब, आधी जुडिशरी इन सब के खिलाफ हम लड़े थे क्योंकि इन सब संस्ताओं को इन सब इंस्टिटूशन्स को नरेंद्र मोदी जी ने और अमिट शा जी ने कैप्चर करा, धमकाया, डराया प्रेस की तो मैं बात करता रहता हूँ, आपको मतलब काफी बार कहा है कि आपका भी रोल रहना चाहिए और उस रोल को काफी लोगों ने किया, काफी लोगों ने खुल के किया, काफी लोगों ने छुट के किया और आपके emotions कहां थे हमें मालुम है लडाई समविधान को बचाने की थे, constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताओं तो मेरे mind में था पहले से जब इन्होंने हमारा bank account cancel किया जब chief ministers को जेल में डाला पार्टियां तोरी मेरे mind में था कि हिंदुस्तान की जनता अपने समविधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगी और ये सच साबित हुआ मुझे में भरोसा था और मैं हिंदुस्तान की जनता से इंडिया गड़बंदन के पार्टनर से Congress Party के हमारे सब नेताओं और बबर शेर कार्यकरताओं से दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने सविधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है Congress Party Congress Party ने इस चुनाओं में Congress Party के सब नेताओं ने दो तीन चीज़ें की सबसे पहले हमने इंडिया गड़बंदन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की उनकी जो विशिस थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गड़बंदन लड़ा हम एक होके लड़े दूसरी बात Congress Party ने Clarity से हिंदुस्तान को एक निया विजिन दे दिया है प्रो पूर विजिन प्रो प्रड़क्शन विजिन हिंदुस्तान को इंडिया गड़बंदन ने साफ दे दिया है यह जो हमारा performance हुआ है इंडिया गड़बंदन का performance हुआ है इसके पीछे Constitution जो reservation पर BJP ने आकरमन किया गरीबी अदानी जी के आपने stocks तो देखे होंगे देखें देखें उस stocks उनके तो बड़ी interesting बात है जनता अदानी जी को मोदी जी से directly correlate कर रही है मोदी जी की हार होती है stock market कहता है भई आपको नहीं चाहते हैं मतलब डाइरेक्ट relationship है corruption की relationship है और देख ने नरेंदर मोदी जी को साफ कह दिया है कि हम आपको नहीं चाहते हैं and this is the main thing that this election has said the country has unanimously and clearly stated we do not want Mr. Narendra Modi and Mr. Amit Shah to be involved in the running of this country we do not like the way they have run this country we do not appreciate the way they have attacked the constitution we do not appreciate the way they have run this country for the last 10 years so that is a huge message to Mr. Narendra Modi I'd like to thank everybody who has participated in this election I am extremely proud of the people of India I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the constitution और अन्त में मैं आपको कह दूँ कि इसको बचाने का काम हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों ने किया है सबसे गरीब लोगों ने किया है मजदूरों ने किया है किसानों ने किया है गलेटों ने किया है आदिवासियों ने किया है पिछडों ने किया है इन लोगों ने इस Constitution को बचाया है, इस Constitution ये Constitution देश की अवाज है, बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया, छुप रहे गए थे, मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग, सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस Constitution को बचाया, मैं उनका धनेवाद करना चाह हूँ कि Congress Party आपके साथ खड़ी है, जो हमने आपको वाइदे किये थे, हम वो वाइदे आपके लिए पूरे करेंगे, जाती जनगरना, महलक्ष्मी, ये हमारे वाइदे हैं, धन्यवाद, शुक्रिया राउल जी, अभी तीन चाह सवाल सिर्फ हम लेंगे, एक मिनिट एक मिन एक मिनिट शान्थ हो जाएए, एक मिनिट शान्थ हो जाएए, एक मिनिट खर्गे जी और राहूल जी आपका चार पांच सवाल लेंगे, संजीव, हाँ जी, एक मिनिट, एक एक करके चिलाएए च crappy और हमाद, था संजीव. राहूल जी। राहूल जी। राहूल जी। राहूल जी। एक मिनिट 一 tus वी अंद सवाँ एक मिनिट बहूल जीएरो सम३िकिंट वेक मिनिट हो जएक मिनिट लियु। एक सप्कर निक ट्रूप दिस यर्ट इमिट अम्टेंट एक K We, as we have said earlier, we are going to have a meeting with our partners, the India alliance partners. I believe that meeting is tomorrow and these questions will be raised there and they will be answered there. We respect our alliance partners and we are not going to make statements in the press without asking them their opinion. Sir, sir, you are saying that this is a horrible death of Hindustan, a horrible death of Hindustan, so if you are sitting in the vipaksh and you are not going to make it before, because the number of India and India alliance is not going to make it before, if you are not going to make it before, then how do you get them to come to their rights to come to the future? That is the question that you are asking in the other way. Tomorrow we will decide, there is a meeting of India's alliance, tomorrow we will decide our alliance tomorrow. It is a very fine line, so whatever we will decide India's alliance, we will take action. Sir, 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 sir. say, sir, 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 sir use it. तो यहां पर क्या आपको लगता है कि आपने का नेतिक अधार पर प्रधानमंति नरेंद मोदी को नहीं बने रहना चाहिए क्या आपको लगता है कि बीजेपी में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके और क्या खुद नरेंद मोदी को यह फैसला लेना चाहिए देखिए अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने स्पस्ट किया जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं वो देखिएंगे सारे स्टैटिजीज अगर यही मैं बोलूँगा फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे इसलिए जराम जी जराम जी जराम जी जराम जी खरगे साब किन हम जनादेश को सुईकार करते हैं जनादेश इंडिया गट बंदन के लिए क्या है विपक्ष में बैठने के लिए या सरकार बनाने की कोशिश करने के लिए और आप दोनों सीटों से जीते हैं बधाई आप कौन सी सीट रखने वाले नहीं दोनों सीटों से जीता हूँ और राइबरेली और वाइनार के जो वोटर्स हैं उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूंगा थोड़ा पूछूंगा और फिर डिसाइड करूंगा दोनों सीटों मैं तो नहीं रह सकता हूँ बट अभी डिसाइड नहीं किया है राउल जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे तब से लेके अब तक काफी काफी लंबी यात्रा रही काफी बीच में उतार चड़ावाए अब सव कहां कड़ा आपने चुआ है तब एक रही थी कि आप विपक्ष की पॉलिक्स करके पार्टी को मजबूत करें अब मैं पूछ रहा हूँ अब आपसे पूछ रहा हूँ दो चीज़ है यह जो मेंडेट मिला है आप अपोजीशन में रहके आप और पार्टी मजबूत करना चाहते है या सरकार बनाना चाहते है आप चाहते क्या है नहीं देखिए हम एक कोईलिशन के भाग है ठीक है कॉंग्रेस पार्टी है बाकी पार्टीया है और उनके साथ अभी हमारा डिसकॉशन नहीं हुआ है हमने होगी और उस मीटिंग में हम यह जो सवाल है इसको डिसाइड करेंगे तो सच मुच में इस सवाल का जवाबा आज हमारे पास है नहीं कल होगा अज़ि अमेठी में आप के लिए कहा गया कि राहूल गांदी ने अपने पीए को चुनाव लाड़ा दिया अब उनी किशोरी लाल शर्मा जी जो है वो चालिस साल से अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे हैं और उनका अमेठी की जनता के साथ रिष्टा है शायद BGAP के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी कि किशोरी लाल शर्मा जी अमेठी से बहुत क्लोसली कनेक्टिड व्यक्ती हैं और इसलिए उनकी जीत निश्चित थी और मैं उनको यो कंग्रेचुलेट करना चाहता हूँ कि अच्छी तरह वो जीते हैं और उनको बारे में ये कहना कि वो PA है, STUNO है ये बिलकुल गलत है, ये offensive है, ये नहीं कहना चाहिए राहुल जी, मैं मोहित हूँ, News Nation से आपने एक बात बोली जो मैं इसके जवाब देना चाहता हूँ देखिए UP की जनता से मैं कहना चाहता हूँ आपसे ज़ादा political wisdom मतलब आपने कमाल करके दिखा दिया UP के जनता ने कमाल करके दिखा दिया नहीं नहीं बहुत सारे states ने कमाल करके दिखाया मगर UP ने हिंदुस्तान की राजनेती समझ कर Constitution पर खत्रा समझ कर उत्तर प्रदेश ने Constitution की रक्षा किये और मैं सब states का धन्यवाद करना चाहता हूँ मगर उत्तर प्रदेश को मैं special कहना चाहता हूँ आपने Congress Party का इंडिया कर बंदन का समर्थन किया बहुत बहुत धन्यवाद राहूल जी राहूल जी राहूल जी और इसमें यूपी में एक और बाद मैं बोल देता हूँ एक और बाद यूपी के बारे में बोल देता हूँ इसमें मेरी बेहन प्रियंका गांधी का भी काम है तो यहां पीछे एक छुपी होई है राहूल जी शुक्रिया साथियों शुक्रिया हो गया राहूल जी राहूल जी राहूल जी झाल झाल